खरीदें 2018 त्रिकाल संहिता और जानें साल 2018 का विस्तृत फलादेश, उपाय, सफलता और समृद्धि के सूत्र।
नमस्कार, आप देख रहे हैं astrosage टीवी और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। सबसे पहले आप सभी को नववर्ष 2018 की हार्दिक शुभकामनाएं। हम आशा करेंगे कि आपका यह वर्ष प्रत्येक वर्षों की भांति और उनसे भी आगे बढ़कर रहे, अर्थात आप फूलें फलें, तरक्की करें, प्रसन्नता पाएं, अपनों का प्रेम पाएं, मनचाही मुराद पाएं और जीवन में तरक्की के पथ पर आगे बढ़ें। आज हम बात करेंगे मासिक राशिफल जनवरी 2018 की, लेकिन हम आगे बढ़ें उससे पहले यदि अभी तक भी आपने हमारे YouTube channel AstroSage TV को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कीजिए और अपने भविष्य से जुड़ी समस्त प्रकार की जानकारियां पाने के लिए डाउनलोड कीजिए astrosage कुंडली ऐप को। तो आइए जानते हैं जनवरी 2018 का मासिक राशिफल। सिंह राशि, इस माह आपके अंदर जोश और उमंग कुछ ज़्यादा होगा। साहस और पराक्रम के साथ आप अपने कार्यों को अंजाम तक पहुंचाने का हर संभव प्रयास करेंगे। इससे आपको अच्छी कामयाबी मिलने की संभावना बनती है। आप एक जिम्मेदार व्यक्ति होते हैं और जिम्मेदारी से कार्य करने पर आपको कामयाबी जल्दी और अच्छे रूप में प्राप्त होती है, परंतु जल्दबाजी में कार्य करने से आपको नुकसान होने की भी संभावना होती है। इस माह आपको वाहन, घर की सुविधा आदि प्राप्त हो सकती है, परंतु पारिवारिक उलझनें बढ़ सकती हैं। इसके कारण आप तनाव में आ सकते हैं और आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। ऐसे में परिवार के साथ अपना तालमेल बनाकर रखने का प्रयास करें। आपके स्वास्थ्य को लेकर स्थितियां सामान्य रहेंगी। ऐसे में आपको अपने कार्य के प्रति रुझान ज़्यादा दिखाना चाहिए। यदि आप इस महीने कोई नया कार्य शुरू करने जा रहे हैं तो आप विलंब ना करें। आप अपनी क्षमता के अनुसार कार्य को शुरू करें, क्योंकि गुरु तुला राशि में गोचर कर रहा है, जो आपके करियर के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। आपके आर्थिक स्थितियां बेहतर होने की संभावना दिखाई देती हैं। आप व्यापार के सिलसिले में लेन देन पर ध्यान दें तथा सहयोगियों से अच्छे संबंध बनाए रखने का प्रयास करें। यदि आप नौकरी करते हैं तो आप अपने सहकर्मियों के साथ अच्छे संबंध बनाकर रखें। अपने अफसरों का मान सम्मान करें, जिससे आपके करियर में और भी निखार आए और आप अच्छी उन्नति कर सकें। भागदौड़ तथा तनावपूर्ण परिस्थितियों के बावजूद भी आप बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। आपकी स्थिति अच्छी रह सकती है। यदि बात करें आपके पारिवारिक जीवन की तो आपके परिवार में सबके साथ संबंध अच्छे होंगे, परंतु गुस्से के कारण कभी-कभी तनावपूर्ण स्थितियां भी उत्पन्न हो सकती हैं। आप अपने घर परिवार को लेकर चलने वाले व्यक्ति होंगे और घर परिवार में अच्छी समानांतर स्थिति बनाकर रखने का प्रयास भी करेंगे। आपको माता-पिता का सहयोग प्राप्त होगा तथा संतान पक्ष से भी आपको सहयोग प्राप्त हो सकता है। संतान से खुशी भी आपको प्राप्त होगी। आप यदि बच्चों की पढ़ाई को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो आप ज़रूर बनाएं और उसे आप पूरा करने का प्रयास करें। यदि आप वाहन अथवा घर आदि लेने की सोच रहे हैं तो माता-पिता का आशीर्वाद लेकर ये कार्य शुरू कर सकते हैं। परिवार में आपको मान सम्मान प्राप्त होगा तथा अपने सहयोग से परिवार की स्थिति को भी आप अच्छा कर पाएंगे। आपको अपने सगे संबंधियों से भी सहयोग प्राप्त हो सकता है, परंतु सगे संबंधियों से संबंध सामान्य रूप से ही बनाए रखें।
यदि बात करें आर्थिक स्थिति की तो करियर के दृष्टिकोण से आपका समय अच्छा रहेगा, जिसके कारण आपको आर्थिक लाभ होने के अच्छे संकेत दिखते हैं। आपके द्वारा किया गया प्रयास सफल होने की संभावना होगी। कामकाज से संबंधित धन लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त होने की संभावना बन रही है। यदि किसी कार्य को लेकर कहीं कोई पैसा आपका रुका हुआ है तो वो भी धन आपको प्राप्त हो सकता है, परंतु इसके लिए आपको प्रयास करने की ज़रूरत है, तभी आपको अच्छी सफलता मिल सकती है। आपको अपना धन प्राप्त हो सकता है। कहीं ऐसे जगह में कोई इन्वेस्टमेंट ना करें जिससे कि आपको नुकसान उठाना पड़े। आप आर्थिक मामलों में सजग रहने का प्रयास करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। प्रेम व वैवाहिक जीवन की बात करें तो इस माह में आपके प्रेम संबंधों में कुछ तनाव उत्पन्न हो सकता है। आपके प्रियतम से लगाव कम हो सकता है। यदि आप उनसे बहुत प्यार करते हैं तो आप पंद्रह तारीख के बाद अपनी बात को रख सकते हैं, जिससे कि आपकी समस्या सुलझ जाए। उस समय के बाद आप अपने प्रियतम को अपने प्यार का एहसास करा सकते हैं, इसलिए आप अच्छा अवसर देखकर ही उनसे बात करें। आप उनको अपने व्यवसाय में भी शामिल कर सकते हैं। आपके जीवन साथी के साथ संबंधों में कुछ तनाव उत्पन्न होने की संभावना बनती है, क्योंकि शनि धनु राशि में गोचर कर रहा है, जिससे कि आपका दाम्पत्य जीवन कुछ तनावपूर्ण स्थितियों में आ सकता है और आपके जीवन साथी से आपसी सामंजस्य बिगड़ सकता है। परंतु आप उन्हें खुश रखने के लिए उनके मन के अनुकूल कार्य कर सकते हैं जो करने लायक हो। आप अपने घर परिवार के जिम्मेदार व्यक्ति हैं, इसलिए आपको अपने जीवन साथी का मान रखना बहुत ज़रूरी है। इससे आपके कार्यों में चार चाँद लगेंगे और आप अपने जीवन में अच्छी उन्नति प्राप्त कर पाएंगे। यदि बात करें स्वास्थ्य की तो शारीरिक रूप से आपको किसी तरह के दर्द का सामना करना पड़ सकता है। आपको चोट आदि से संबंधित परेशानी उत्पन्न हो सकती है। इसके अतिरिक्त फोड़े फुंसी इत्यादि का भी सामना करना पड़ सकता है। इसके कारण आप परेशानी महसूस कर सकते हैं। आपके अलावा आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य भी बिगड़ सकता है। ऐसे में आपको अपना ख्याल रखते हुए उनका भी ध्यान रखना आवश्यक होगा। यह माह आपके लिए सुकून भरा रहे, आप अपने कार्यों में अच्छी कामयाबी हासिल कर सकें। आपको किसी तरह की शारीरिक समस्या होती है तो आप डॉक्टर से सलाह अवश्य लें और उपाय करने चाहिए जिससे कि समय रहते आप अपने आप को बेहतर महसूस कर सकें। उपाय के रूप में इस माह आपको सूर्यदेव को जल देना चाहिए तथा आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना आपके लिए बेहतर हो सकता है। आप सूर्य को जल में लाल रोली मिलाकर चढ़ाएं तथा लाल फूल भगवान सूर्य को अर्पित करें और लाल चीज़ों का दान करें। इससे आपका व्यवधान दूर हो सकता है और आपकी शारीरिक परेशानियां भी कम हो सकती हैं। तो ये था जनवरी 2018 का मासिक राशिफल। हमारे इसी भी तरह अन्य वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए astrosage टीवी को, जो हमारा यूट्यूब चैनल है। और आप अपने जीवन से जुड़ी, अपने भविष्य से जुड़ी किसी भी समस्या को जानने के लिए डाउनलोड कीजिए astrosage कुंडली ऐप को। आप सभी के लिए नववर्ष का ये नव मास सुमंगलदायी हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक।